Hello guys, welcome back to this Become English Champion YouTube channel. My name is Ankush और आज इस वीडियो में हम जो न्यूज़ रीड करेंगे वो है अग्निवीर स्कीम से रिलेटेड। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, आपकी रीडिंग स्किल्स इंप्रूव होगी, vocabulary इंप्रूव होगी और कुछ ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट्स आपको सीखने को ज़रूर मिलेंगे। और मैं आपको उन लोगों को स्पेशली बता दूं जो लोग ये सोचते हैं कि सिर्फ newspaper पढ़ पढ़ के उनकी english बहुत इंप्रूव हो जाएगी, तो ये आपका मिसकॉन्सेप्शन है, क्योंकि मैंने बहुत सारी न्यूज़ की वीडियोस आपको दी है, एक्सपीरियंस किया है कि पाँच या छः मैक्सिमम रूल्स ही newspaper के अंदर यूज़ होते हैं जो बिल्कुल भी सफिशिएंट नहीं है आपकी करियर की ग्रोथ के लिए। Vocabulary के लिए आप ज़रूर वॉच करें, जनरल नॉलेज के लिए आप newspaper वाली वीडियोस को ज़रूर वॉच करें, ठीक है। लेकिन अगर आपको रियल लाइफ में करियर में ग्रोथ चाहिए, आपको फंक्शनल english english सीखनी पड़ेगी और वो सीखने के लिए मैंने आपको सारे के सारे रूल्स जो कि ढाई सौ तीन सौ से भी ज़्यादा हैं वो सारे सिखाए हैं डिटेल में। तो पाँच छः रूल सीखने हैं तो आप newspaper पढ़ते रहें, उनसे आपको इतना बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो मैं आपको खुल के ही बोल रहा हूँ और इससे मुझे तो नुकसान होगा क्योंकि आप लोग फिर newspaper की वीडियोज़ नहीं देखेंगे, but still it is my duty to show you the right path, right. तो डिपेंड मत रहिएगा, अगर सीखना ही है तो आप मेरे कोर्स से सीख सकते हैं और कोर्स के अंदर सब सब कुछ है ए टू जेड, और वो ही आपके करियर में, आपकी लाइफ में यूज़ होने वाला है। तो उसके लिए become English champion app download कर लीजिएगा, नीचे लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ पे 500 प्लस वीडियोज़ हैं, vocabulary पर भी एडवांस्ड वीडियोज़ वहाँ पे ऐड हो रही हैं। तो जो लोग कोर्स के अंदर है वो तो उसका फ़ायदा उठा रहे हैं, बट बाकी आप सभी लोग भी उसका बेनिफिट उठाएं और बहुत सारे न्यू स्ट्रक्चर भी उसमें ऐड किए जा रहे हैं जो यूट्यूब पर नहीं आएंगे। तो इसके लिए बस आप become English champion app download कर सकते हैं, नीचे लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट सेक्शन में देख लीजिएगा, तो वहीं से आप कोर्स को ज्वाइन directly कर सकते हैं। तो चलिए टॉपिक पर वापस आते हैं और रीड करते हैं आज की इस न्यूज़ को। तो सबसे पहले हेडलाइन है, गवर्नमेंट शुड अपोलोजाइज, सरकार को माफ़ी मांगनी चाहिए। अपोलोजाइज मतलब होता है माफ़ी मांगना। टू यूथ, यूथ से, जवान लोगों से मांगनी चाहिए। अपोलोजाइज के साथ टू प्रेपोजिशन लगती है। क्यों मांगनी चाहिए, किस चीज़ के लिए? फॉर, फॉर बता रहा है रीज़न, रीज़न क्या है? फ्लॉड अग्निवीर स्कीम। अब आप फ्लो वर्ड तो जानते होंगे, फ्लो का मतलब क्या होता है? कोई भी डिफेक्ट, ठीक है। डिफेक्ट क्या होता है? कोई भी त्रुटि, एरर।
और यहाँ पे फ्लॉड लिखा हुआ है, ईडी लगा रखा है, तो ये एक एडजेक्टिव है। तो जो डिफेक्टिव, जो ये डिफेक्टिव या फिर ऐसा कहे जिसमें एरर वाला कोई भी चीज़, वो जो अग्निवीर स्कीम है एरर वाली, ठीक है, या फिर हिंदी में हम इसको बोल देते हैं खामी, खामियों वाली अग्निवीर स्कीम। खामियां होती है कमियां। तो गवर्नमेंट को माफ़ी मांगनी चाहिए यूथ से, किसके लिए? ये जो खा, खामियों वाली, कमियों वाली अग्निवीर स्कीम है इसके लिए। सेज कहते हैं कौन? कांग्रेस प्रेसिडेंट। और ये सेज लगा हुआ है, कांग्रेस प्रेसिडेंट यहाँ पे सब्जेक्ट है, सेज यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, ये टॉपिक मेन हेडलाइन है, इसीलिए प्रेजेंट इंडेफिनिट में लिखी हुई है। तो आई होप ये क्लियर हो गया। तो तीन वर्ड यहाँ पे आप याद कर सकते हैं। पहला तो वर्ड हो गया अपोलोजाइज, अपोलोजाइज के साथ टू लगता है, फिर जिससे भी माफ़ी मांगते हैं वो लिखते हैं। और फ्लॉड का मतलब हो गया जिसमें कोई भी कमियां हो, एरर्स हो, दैट इज कॉल्ड फ्लॉड। तो अब आ जाइए मेन न्यूज़ की तरफ। तो इमेज के साथ में लिखा हुआ है फर्स्ट, पहले द मोदी गवर्नमेंट, तो पहले मोदी सरकार ने डिस्ट्रॉयड, तबाह कर दिया, the future of lakhs of our youth, हमारे लाखों यूथ्स का भविष्य, तो वो तबाह कर दिया। नाउ अब ड्यू टू इलेक्शंस, और अब इलेक्शंस की वजह से इट हैज़ टॉक्ड अबाउट, तो इस सरकार ने बात की है, इट यूज हुआ है गवर्नमेंट के लिए, तो इट हैज़ टॉक्ड अबाउट, इसने बात करी है किसके बारे में, एक्सेप्टिंग द फ्लॉज, जो भी डिफेक्ट्स हैं उनको स्वीकार करने के बारे में, मतलब कि हाँ इस स्कीम में कुछ फ्लॉज हैं, किसमें, इन अग्निवीर स्कीम। तो उम्मीद है ये भी क्लियर हो गया आपको। ये तो सिंपल सा था, यहाँ पे आप याद कर सकते हैं इट का यूज़ जो कि गवर्नमेंट के लिए यूज़ हुआ है, एक प्रोनाउन है, और फ्लॉज यहाँ पे नाउन है जिसका मतलब एरर्स। अब आ जाइए मेन टॉपिक पर। यहाँ पे लिखा हुआ है कांग्रेस प्रेसिडेंट मल्लिकार्जुन खारगे, कांग्रेस के जो प्रधान है, प्रेसिडेंट हैं, ऑन थर्सडे वीरवार को रिएक्टेड, इन्होंने प्रतिक्रिया दी, तो रिएक्ट किया टू, किस पर रिएक्ट किया, defence minister Rajnath Singh statement, जो डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह की स्टेटमेंट है, टिप्पणी है, उस पर उन्होंने प्रतिक्रिया दी, रिएक्ट किया। यहाँ पे कांग्रेस प्रेसिडेंट सब्जेक्ट, रिएक्टेड यहाँ पर है वर्ब की सेकेंड फॉर्म, तो पास्ट इंडेफिनिट।
तो उन्होंने रिएक्ट किया ये राजनाथ सिंह की जो स्टेटमेंट थी, टिप्पणी थी उस पर दैट. तो क्या बोला उन्होंने? दी नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट, मोदी की सरकार, वॉज ओपन, तो उन्होंने इज़ लगाया होगा यहाँ पर, लेकिन ये नरेशन हमारा हो गया तो इसलिए इज़ का बन गया वॉज। तो मोदी सरकार रेडी है, ओपन है टू मेकिंग चेंजेस, बदलाव करने के लिए। तो सरकार तैयार है बदलाव करने के लिए इन द अग्निवीर स्कीम में। किस चीज़ के लिए ये चेंजेस करनी है? फॉर रिक्रूटमेंट, भर्ती के लिए। टू, किस में भर्ती? द आर्म्ड फोर्सेस, ये जो आर्म्ड फोर्सेस फोर्सेस हैं, मतलब नेवी, एयरफोर्स और आर्मी, तो इनमें रिक्रूटमेंट के लिए, तो वो बदलाव करने के लिए अग्निवीर स्कीम में रेडी है, इफ़ रिक्वायर्ड, अगर ज़रूरत पड़ी तो। तो उम्मीद है ये भी आपको पूरा समझ में आ गया कैसे आ, ये इसका हिंदी हुआ है। वर्ड याद कर सकते हैं, रिक्रूटमेंट इसका मतलब हो गया भर्ती, और इसके अलावा मेक चेंजेस बदलाव करना, ओपन का यहाँ यहाँ पर मतलब है तैयार होना, रिएक्टेड, रिएक्ट का मतलब प्रतिक्रिया देना, रिएक्ट के साथ हम टू लगाकर बताते हैं किस चीज़ पर प्रतिक्रिया दी। स्टेटमेंट का मतलब हो गया टिप्पणी यानी कि comment. Now next paragraph, according to the scheme, इस योजना के अनुसार 25% ऑफ द इंडक्टीज, जो इंडक्टीज है उनमें से 25%। अब इंडक्टीज कौन होता है? इंडक्टीज वो व्यक्ति होते हैं जिनको किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में या कोई सोशल ग्रुप हो उसमें जिसको शामिल किया जाता है, तो जो अपनी सेवाएं देंगे वहाँ पर उनको बोल देते हैं इंडक्टीज। जैसे अग्निवीर स्कीम में चार साल के लिए उनको रखा जाएगा, तो जिनको भी रखा जाएगा उनको बोल देंगे इंडक्टीज। तो उनमें से 25% जो इंडक्टीज हैं वुड गेट परमानेंट कमीशंस, उनको परमानेंट कमीशन मिलेगा यानी कि स्थायी नौकरी वहाँ पे मिलेगी। वाइल जबकि, या फिर दूसरी तरफ अदर्स वुड रिटायर, जबकि दूसरे रिटायर हो जाएंगे आफ्टर बाद में फोर इयर्स ऑफ सर्विस, चार सालों की सेवा के बाद। तो ये सिंपल था, यहाँ पे दो वर्ड याद कर सकते हैं, एक तो वाइल कनेक्टर हो गया जबकि के लिए, इंडक्टीज कौन हो गए, एक इंडक्टी कौन होता है, एक व्यक्ति जिसको आ, किसी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा या सोशल ग्रुप में शामिल किया गया हो, तो उसको बोल देते हैं इंडक्टीज। और इंडक्टीज का नाउन क्या होता है, इंडक्शन, यानी कि शामिल करने का एक प्रोसेस, फॉर्मली किसी को इंट्रोड्यूस करना।
तो ये हो गए दो पैराग्राफ। अब आ जाइए तीसरे पैराग्राफ की तरफ। इन एन इंटरव्यू, एक इंटरव्यू में, या इंटरव्यू को हिंदी में बोलते हैं साक्षात्कार, तो एक साक्षात्कार में with a news channel, news channel के साथ ऑन थर्सडे को, तो इस इंटरव्यू में क्या हुआ, मिस्टर सिंह जो राज, राजनाथ सिंह है, डिड नॉट टॉक, इन्होंने बात नहीं करी अबाउट के बारे में, किस बारे में, reverting to the old scheme, पुरानी स्कीम में लौटने के बारे में। मतलब जो उन्होंने पहले वादे किए थे कि 25% को परमानेंट कमीशन उनमें से दिया जाएगा, तो इस बात पर वो रिवर्ट नहीं हुए। तो mister Singh did not talk about, इन्होंने बात नहीं करी, अ, लौटने के बारे में ओल्ड स्कीम पर, बट लेकिन हिंटेड, लेकिन संकेत किया, हिंट मतलब संकेत करना, इशारा करना, सिग्नल करना, तो इशारा किया दैट की द गवर्नमेंट वाज ओपन, कि सरकार रेडी है टू मेकिंग फर्दर चेंजेस, और ज़्यादा आगे चेंजेस करने के लिए। तो फर्दर मतलब और, और, और आगे या और ज़्यादा। तो ये भी सिंपल था, यहाँ पे वर्ड याद कर सकते हैं आप, अ, रिवर्ट यानी कि वापस लौटना, और हिंट मतलब संकेत देना। Now let's move on to the next paragraph. Double inverted commas में है, अगली लाइन में टॉप यहाँ तक ऊपर तक। मिस्टर खारगे सैड, मिस्टर खारगे ने कहा, इन अ पोस्ट, एक पोस्ट में, ऑन एक्स यानी कि ट्विटर पर, फॉर्मरली ट्विटर, एक्स यहाँ पर मतलब हो गया कि ट्विटर का नाम बदल कर एक्स कर दिया गया है, जिसको पहले ट्विटर बोला जाता था, फॉर्मरली ट्विटर, तो उस पर तो क्या बोला इन्होंने, दिस शोज, यह दिखाता है, दैट की दी अग्निवीर स्कीम जो है इम्पोज्ड, जो थोपी गई, on lakhs of patriotic youth, जो भी देशभक्त युवा हैं उन पर जो ये अग्निवीर, अ, स्कीम थोपी गई by the Modi government, Modi सरकार द्वारा, इज वो नो लॉन्गर वर्किंग, वो अब काम नहीं कर रही है। यहाँ पे हमारा एक लेसन यूज हुआ नो लॉन्गर वाला, जिसका मतलब होता है पहले कुछ था अब वो नहीं है। तो इज नो लॉन्गर वर्किंग मतलब ये जो स्कीम है जो इम्पोज करी गई, की गई, मतलब थोपी गई पेट्रियोटिक यूथ पर, देशभक्त युवाओं पर, मोदी सरकार के द्वारा लाखों पर, तो वो अब काम नहीं कर रही है, वो स्कीम अब वर्किंग नहीं कर रही है। तो प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस। फर्स्ट पहले द मोदी गवर्नमेंट डिस्ट्रॉयड, पहले तो मोदी सरकार ने तबाह किया the future of lakhs of our youth, हमारे लाखों यूथ का।
नाउ अब ड्यू टू इलेक्शंस, और अब इलेक्शंस की वजह से इट हैज़ टॉक्ड अबाउट, तो इसने बात करी है सरकार ने किस बारे में, एक्सेप्टिंग द फ्लॉज, जो कमियां हैं, खामियां हैं, तो उनको स्वीकार करने के बारे में बात करी है सरकार ने इन द अग्निवीर स्कीम। तो ये खामियां किसमें, अग्निवीर स्कीम में। पूरा मतलब ये दिखाता है ये जो इंटरव्यू हुआ जिसमें सिंह ने रिवर्ट नहीं किया ओल्ड स्कीम पर और संकेत किया कि मोदी सरकार कुछ बदलाव कर सकती है। तो ये दिखाता है कि अग्निवीर स्कीम जो थोपी गई पैट्रियोटिक यूथ पर मोदी सरकार द्वारा, वो अब काम नहीं कर रही है। पहले तो मोदी सरकार ने तबाह किया फ्यूचर लाखों यूथ का, और इलेक्शन की वजह से अब तो उन्होंने बात करी है स्वीकार करने के बारे में फ्लॉज को अग्निवीर स्कीम में। ही सैड, उसने कहा, the government should first apologise, कि सरकार को पहले माफ़ी मांगनी चाहिए टू द यूथ, यूथ से, एंड और रिट्रिएटेड, और उन्होंने दोहराया। ये वर्ड देखिए पहले भी आया था, रिट्रिएट करना, ठीक है, और ऊपर वर्ड याद कर सकते हैं फॉर्मरली, जिसको पहले कुछ कहा जाता था। तो सरकार को माफ़ी मांगनी चाहिए यूथ से, एंड रिट्रिएटेड, और उन्होंने पुनः दोहराया, क्या बोला, रिट्रिएटेड दैट इफ, अगर his party comes to power, अगर उसकी पार्टी पावर में आती है, it will scrap the scheme, तो वो इस स्कीम को स्क्रैप कर देगा, मतलब एक तरह से बंद कर देगा, उड़ा देगा, साफ कर देगा। तो वो सरकार बंद कर देगी स्कीम को, विच हैज़ वीकन्ड, जिसने कमज़ोर किया है। यहाँ पर विच रिलेटिव प्रोनाउन है जो स्कीम के लिए यूज़ हुआ है, और उसके बाद हैज़ लगा के वीकन्ड वर्ब की थर्ड फॉर्म यहाँ लगी हुई है, तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। तो स्क्रैप करेगा इस स्कीम को ये सरकार जो अगर वो पावर में आती है, तो किस स्कीम को, जिसने वीक किया है नेशनल सिक्योरिटी को, राष्ट्रीय सुरक्षा को, एज एज क्योंकि नो यूथ की कोई भी यूथ वांट्स टू ज्वाइन, तो कोई भी यूथ ज्वाइन नहीं करना चाहता है द आर्मी, आर्मी को फॉर ओनली फोर इयर्स, केवल चार सालों के लिए। आई होप यहाँ तक क्लियर हो गया। तो यहाँ पर एक वर्ड ये आप याद कर सकते हैं, एक तो याद कर सकते हैं स्क्रैप, और वर्ब याद कर सकते हैं वीकन्ड, कमज़ोर बनाना। बाकी अपोलोजाइज तो आपको बताया था, माफ़ी मांगना। तो अब बढ़ते हैं आगे। इसके आगे लिखा हुआ है मिस्टर खारगे सैड, मिस्टर खारगे ने कहा, हिज पार्टी, उनकी जो पार्टी है, थ्रू इट्स जय जवान कैंपेन, कह रहे हैं अपने जय जवान अभियान के माध्यम से, थ्रू मतलब माध्यम से, तो उनकी जो पार्टी है हाईलाइटेड, तो उन्होंने हाईलाइट किया किसको? द प्लाइट ऑफ, प्लाइट मतलब होता है दुर्दशा, तो दुर्दशा को हाईलाइट किया किसकी? About 1.5 lakh young man, डेढ़ लाख जवानों की दुर्दशा को हाईलाइट किया। और ये मैन कौन से? Who were selected, जिनको सिलेक्ट किया गया। अब ये पास्ट इंडेफिनिट है, पैसिव वॉइस, हु है रिलेटिव प्रोनाउन, जिनको सिलेक्ट किया गया for the armed forces, in forces के लिए, इन अ रेगुलर रिक्रूटमेंट, एक रेगुलर रिक्रूटमेंट, रिक्रूटमेंट में, मतलब जैसे नॉर्मल दूसरे जवानों के लिए रिक्रूटमेंट होती है, भर्ती होती है, तो जैसे वहाँ फिजिकल होता है वैसे ही रेगुलर उनका भी हुआ था। और ये कब हुआ था ड्राइव, ये रिक्रूटमेंट ड्राइव जो हुई थी बिटवीन 2019 से 2022 के बीच। तो ये क्लियर हुआ। यहाँ पे वर्ड याद कर सकते हैं, एक तो कैंपेन अभियान, प्लाइट इज दुर्दशा, और रिक्रूटमेंट, ये ड्राइव लगने से क्या होता है, एक तरह की मुहिम हो जाती है ये, जैसे भर्ती अभियान हो गया, ट्री प्लांटेशन ड्राइव हो गया, और चाइल्ड अब्यूज़ जो है उसका एक ड्राइव निकाल रहे हैं कोई, तो अभियान हो जाता है एक तरह से। इसके आगे लिखा है, लिखा है हाउएवर, फिर भी देयर इंडक्शन, उनका जो ये समावेश है, समावेश मतलब शामिल करने की जो भी प्रक्रिया है, जैसे इंडक्टीज वर्ड आया था तो उसी का नाउन है इंडक्शन। तो कह रहे हैं कि उनका जो समावेश है, समावेश मतलब हो जाता है एक तरह से इंट्रोड्यूस करना किसी को फॉर्मली, एक फॉर्मल वे से इंट्रोड्यूस करना। तो उनका जो समावेश है कुड नॉट टेक प्लेस, तो वो हुआ ही नहीं, समावेश हो ही नहीं सका, एज क्योंकि the Modi government suddenly announced, क्योंकि मोदी सरकार ने सडनली अनाउंस कर दिया द न्यू स्कीम, एक नई स्कीम और ही सेड, तो उसने कहा। तो इनका भी समावेश तो हो नहीं सका क्योंकि मोदी सरकार ने एक और स्कीम अनाउंस कर दी सडनली, अचानक से। और यहाँ पे वर्ड याद करेंगे आप अनाउंस्ड, तो बोल कर कुछ करना अनाउंस कहलाता है, सडनली इज अचानक से, एकदम से, और एज मतलब, अ, क्योंकि, एज के आठ मतलब होते हैं, यहाँ पे इसका मतलब है क्योंकि, और टेक प्लेस मतलब हैपन यानी कि घटित होना, और इंडक्शन मतलब समावेश, किसी को इंट्रोड्यूस करना formally. Now last, last paragraph, former army chief, जो पूर्व आर्मी चीफ हैं, रिटायर्ड, जो रिटायर हो चुके हैं, जनरल एम एम नरवाने जी, तो ये इनका नाम है। तो रिसेंटली साइड इन्होंने अभी क्या बोला, 75% पीपल जो है वर टू बी टेकन, तो 75% लोग लिए जाने थे। मतलब इन्होंने पहले ये कहा होगा अग्निवीर में से 75% को, आर्मी में डायरेक्ट भर्ती मिलेगी, ये स्कीम थी इनकी। लेकिन अब ये क्या कह रहे हैं कि 25 परसेंट ही शायद सेलेक्ट करेंगे, ऐसा कुछ है। तो कह रहे हैं seventy five percent people were to be, तो उन्होंने तो ये कहा होगा आर टू बी टेकन, लिए जाने हैं, पर ये हमारा नरेशन का पार्ट है इसलिए आर टू बी का हो गया वर टू बी। तो इतने लोग लिए जाने हैं, ये पैसिव वॉइस है हमारा, is to be, am to be, are to be, was to be, were to be, तो लिए जाने हैं। एंड 25% रिलीज्ड, और 25 को छोड़ दिया जाना है इन अग्निवीर योजना में। बट लेकिन the Modi government did the opposite, लेकिन सरकार ने उल्टा ही किया। एंड फोर्सिबली, और, अ, फोर्स से इम्पोज्ड, अ, थोप दिया दिस स्कीम, इस स्कीम को on the three armed forces, तीन आर्म्ड फोर्सेस में, navy, air force and army. The Congress president said, Congress के प्रेसिडेंट ने कहा। तो ये थी हमारी पूरी की पूरी न्यूज़। उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ में आई होगी। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और चाहे तो कोर्स आप ज्वाइन ज़रूर करें, और हर किसी को करना चाहिए क्योंकि न्यूज़ पे डिपेंड मत रहें। मैं आपको फिर से रिपीट करता हूँ कि newspaper में जितने भी मैंने पढ़ाए हैं इनमें रूल्स यूज़ नहीं होते हैं, पाँच छः रूल्स को छोड़ के। असली english अगर सीखनी है जो आप कॉन्वर्सेशन कर सकें और जो आपकी लाइफ में, करियर में, ग्रोथ में काम आएगी, वो english आप सीखें, वही सीखनी चाहिए। मैं तो रिकमेंड भी नहीं करता हूँ newspaper को, जिसको पढ़ना है वो पढ़े, एग्ज़ाम वालों को पढ़ना है वो पढ़ सकते हैं, आ, बाकी अपना टाइम वेस्ट ऐसे ना करें। बाकी आप समझदार हैं, आ, बाकी देख लीजिएगा जैसा आपको ठीक लगे। तो कोर्स का लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो इसको डेफिनेटली ज्वाइन करके english को इम्प्रूव करें और अपनी लाइफ में आगे बढ़ें। Thank you so much.